भारत में आंगनबाडी की शुरुआत 1975 में की गई थी इसका मुख्य उद्दे से था कि गाउ में आर्थिक रूप से कमजोर समुदाई को पोशड और प्रात्मिक सिक्षा दी जाए खासकर जीरो से लेके पांच वर्स के बच्चों को गर्वती महिलाओं को धात्री माताओं को पुरक पोशड आहार दिया जाए कोरोना काल में जब सब कुछ बन था आमदनी बन थी ऐसे में वाराने सी जन्पत के चोलापुर बलाक के पहार पुरगाउं में एक समुदाई है अगर हम मुसहर समुदाई की बात करें तो ये एक वंचिस समुदाई है इनकी स्वास सिक्षा के साथ साथ इनकी आर्थिक स्तिती भी काफी पिछडी हुई है क्योंकि इनकी आमदनी का कोई बढ़िया श्रोत नहीं है और ऐसे में इस समुदाय को आगनबाडी से 6 माह से पुरक पोशड आहार नहीं मिल रहा है जिससे इनकी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है साथ कोई जनकारी देता ना हुए वो इसे ना मिला था कायन आई बच्चा वन छोटा छोटा बच्चा था खाई हैं कुछ दिन आ खाई हैं या खाग माईना था कुछ था हुए जनकारी भी नाई हैं यार सब गरीब हें खैले खैले बाहर मर भी करें बाल बच्चा के लिए गर्भावती महरारून के न कुछ अथवा मिला रहा है घीव मिला था न कुछ मिला था न दाल चावर मिला था न कुछ का पता अना मिली कहां से मिला था न कुछ अन दाल बच्चा का पाइदा हो बाल बच्चा खाता है शुबधा रहा है फिनके अथवा कि मिला था न दाल रहा हमने पता न दे था हैं खा जाती लिए बता उता ना आए ना मुसहर समुदाय उत्तर प्रदेश के सबसे जादा हासिये पर रहने बाला समुदाय है इसलिए जरूरत है इन समुदायों की मदद की जाए ताकि समाज के मुख्य धारा में लोट कर आ सके इसलिए इन मुसहर समुदायों की समस्याओं पर मैंने एक वीडियो बनाया और वी मैं वीडियो देखने वाले आप सभी दर्थकों से गुजारिस करती हूँ कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और इस वीडियो को जादा से जादा शेयर करें ताकि इन समुदाई की मदद की जा सकें मैं शबनम जनपदवारा नसी राज्य उत्तप्रदेश इंडिया अनहट के लिए